तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शैलेंद्र कुमार और मैं आपको एक और प्रोडक्ट से आज परिचित कराने वाला हूँ। तो दोस्तों इस प्रोडक्ट को आप देख लीजिए और पहचान लीजिए। इस video में सारी जानकारी आपको दूंगा कि mulethi churna जो होता है इसका क्या फ़ायदा होता है हमारे शरीर के अंदर, और दोस्तों ये हमको कितने प्राइस में मिल जाता है। तो दोस्तों स्टार्ट करता हूँ video को और बताता हूँ मैं सारी जानकारी इस video में। तो video कंप्लीट देखें और video पसंद आए तो video को लाइक ज़रूर कर दें। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम बात करेंगे इस प्रोडक्ट की। तो दोस्तों ये है Patanjali का mulethi churna, जिसको हम दिव्य mulethi churna के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों इसकी बात करें प्राइस की, तो दोस्तों बयालीस रुपये की इसकी प्राइस है। और दोस्तों इसकी एक्सपायरी डेट की हम बात करेंगे तो दोस्तों दो ईयर्स इसकी एक्सपायरी डेट बहुत ही आसानी से चल जाती है। यानी कि यदि आप इसको रखने के लिए ले रहे हैं तो आप इसको दो साल तक रख सकते हैं, उसके बाद आप इसको इस्तेमाल ना करें। दोस्तों दो साल के अंदर अंदर आप इसको इस्तेमाल कर लें। दोस्तों जब आप इस प्रोडक्ट को लें तो इसमें रामदेव बाबा का होलोग्राम ज़रूर देख लें। इसके साथ दोस्तों इसमें आप देख पा रहे हो मुलेठी लकड़ी भी बनी हुई है और सारी की सारी बायोडाटा जो है यहाँ पर लिखा गया है। तो दोस्तों इस video को आप पूरा देखिए, मैं आपको बताऊंगा कि इस mulethi churna का इस्तेमाल हम कहाँ पर करते हैं और किन को खाना चाहिए, किन को नहीं खाना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं यही बताऊंगा कि ये mulethi churna किन को खाना चाहिए, किन को नहीं खाना चाहिए। तो दोस्तों बात करते हैं खाने में, तो दोस्तों ये महिला और पुरुष दोनों को ये खाना चाहिए, इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। लेकिन दोस्तों जिनको शुगर की बीमारी है, शुगर का लेवल हाई चल रहा है, उसको mulethi churna नहीं देना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इसमें थोड़ी सी मिठास होती है जिसकी वजह से दिक्कतें आ सकती हैं। दोस्तों जब आप इस प्रोडक्ट को परचेज करेंगे तो इसके अंदर एक सील लगी होती है, उस सील को ज़रूर चेक करें। यदि वो सील ओपन हो तो उसको ना लें, यदि खुला यदि बंद हो तो ही इसको लें। अब दोस्तों बात करता हूं मैं कि ये किन बीमारियों के काम में आता है। तो दोस्तों महिला हो या फिर पुरुष हो, दोनों को गुप्त संबंधित कोई भी बीमारियां होती हैं। तो दोस्तों यदि उनको कंट्रोल करने के लिए आपने बहुत सारे डॉक्टरों को दिखा लिया है तो दोस्तों आप इस mulethi churna का एक बार इस्तेमाल ज़रूर करें। गुप्त संबंधी बीमारी जैसे धात, नपुंसकता, स्वप्न दोष आदि प्रकार की। तो दोस्तों video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर दें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। एक और video लेकर के आऊँगा, तब तक के लिए बाय।